आप हमसे पूछोगे आप ये किस निर्णय पे कैसे पहुंचे कि ये जिहादी ताकतें थी? साहब मारने का तरीका देखो, ये वही तरीका है जिस जिससे कि सौरभ कालिया को मारा गया था, स्क्वाड्रन लीडर आहूजा को मारा गया था। ये उनकी मानसिकता है। 1400 साल से पैटर्न वही है, कोई एम्बिग्विटी नहीं था। उन्होंने कहा मुझे जिन्ना वाली आजादी चाहिए, उन्होंने कहा कि हम चिकन नेक का हलाल करेंगे, उन्होंने कहा हमें भारत की बर्बादी चाहिए, उन्होंने कहा कि हमारा Pakistan से रिश्ता क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह। उन्होंने कोई बात नहीं छुपाई, खुल के किया, सबके सामने किया। क्या कपिल मिश्रा और अनुराग ठाकुर ने उनको बोला था ये नारे लगाने के लिए? इस हकीकत को आप फेस कीजिए कि जो हेट हिंदू, जो उनकी साइकोलॉजी है या उनका जो डिस्पोजिशन है, वो उम्मा के प्रेम पे कहीं भारी पड़ जाता है। उनको हिंद, उनको हिंदुस्तान से नहीं, हिंदू से नफरत है। इसीलिए ये गंगा जमुना तहजीब के फ्रॉड फैलाने वालों को ये मालूम होना चाहिए कि इन लोगों ने मोहम्मद बिन कासिम से लेके और अहमद शाह अब्दाली तक इन्होंने केवल दो चीज हिंदुस्तान से लूटा और सभी जगह से दो ही चीज लूटी, औरत और दौलत। इनको सिर्फ दो ही चीज के लिए हवस थी, औरत या दौलत। पंद्रह करोड़ सौ करोड़ पे भारी पड़ेंगे। तो मैं कह रहा था कि ये कोई मानसिकता नई नहीं है। इस किताब में उन्होंने एक उदाहरण दिया है अंबेडकर साहब ने, बड़े क्लियर थे साहब वो अपने ये, ये जितने ये जय भीम और जय भीम वाले हैं ना, थोड़ा इनको, इनको पढ़ ले। नारे किसने लगाए थे कि भारत तेरे टुकड़े होंगे, तुम भारत माता के टुकड़े करोगे और हम तुमको गोली भी नहीं मारेंगे, और फिर कह रहे हो कि हम लोग भड़का रहे हैं। It is the most positive sentiment. और जो लोगों को इतराज है वो अपना दिमाग का जांच करवा लें। देखिए, आपने जो भी कम्युनल, जिसको आप कम्युनल राइट्स बोल रहे हैं, अब ये कम्युनल राइट्स हैं या इंटरनल सिक्योरिटी समस्या है या एक ये इंटरनल वॉर है, ये आपको तथ्यों के आधार पर इस निर्णय पर पहुंचना होगा। अगर मेरी माने तो अंकित शर्मा की जो निर्मम हत्या की गई वो अपने आप में इस बात का सूचक है कि यह देश के अंदर एक इंटरनल वॉर है, चल रहा है। वो थर्ड फ्रंट जिसे हम कहते हैं थर्ड फ्रंट, वो उसका हिस्सा है। आप देखिए, एक इंटेलिजेंस ब्यूरो का एक ओहदेदार वो गुमनामी में ऑपरेट करता है, वो वर्दी नहीं होती है उसके पास, उसके पास हथियार नहीं होता है, उसको अरेस्ट करने का कोई पा, पावर नहीं है, लोग उसे जानते तक नहीं है। मैं ही कई बार मैं गया हूँ, चूँकि मैंने इंटेलिजेंसी में काम किया है तो हम कुछ आईबी के ऑपरेटिव्स को जानते हैं, तो कई बार मैं जब गोष्ठियों में गया हूँ तो देखा हूँ कि वो अपने आगे बैठ बैठे हुए हैं, तो हमारी नज़रें मिलती हैं, वो भी मुस्कुरा देते हैं, हम भी मुस्कुरा देते हैं। लेकिन आपको बता दें कि इंटेलिजेंस की दुनिया में अगर दो सबसे बड़ा महापाप है, घोर पाप है, एक अपने सोर्सेस का आइडेंटिटी रिवील करना और दूसरा दूसरा पाप ये है कि एक इंटेलिजेंस ऑफिशियल को एक्सपोज करना। तो मैंने आपको बताया कि जिसके पास कोई लॉ एंड ऑर्डर अपरेटस नहीं है, कोई लॉ एंड ऑर्डर एनफोर्समेंट का उसके पास पावर नहीं है, वो आदमी किसी को प्रोवोक क्या कर सकता है? वो तो केवल आईज एंड ईयर्स है, वो सरकार का आईज एंड ईयर्स है, वो इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन इकट्ठा करता है जिसके बुनियाद पे एक्शन फॉर्मुलेट किया जाता है। तो ऐसा जब वर्क कंटेंट हो तो उसमें सबसे बड़ी चीज है एनोनिमिटी और सीक्रेसी। तो इसलिए आखिर वो आदमी किसको प्रोवोक कर सकता है, जिसका मैंने कहा एक गुमनाम आदमी, एक एनोनिमस आदमी, वो सिर्फ प्रोवोक कर सकता है तो भारत के दुश्मनों को, जो कि इसकी उसके मूवमेंट को ट्रैक कर रहे हैं, जो कि उसकी जिम्मेदारी जानते हैं, वो क्या फीड कर रहा है वो भी उनको मालूम होगा। आपने वो हमारे न्यूक्लियर टेस्ट के पे जो वो पिक्चर बनी थी वो देखा होगा, आपने देखा होगा किस तरह से Pakistan के जितने ये इंटेलिजेंस ऑपरेटिव है वो कैसे घूम रहे थे और होटल में उन्होंने क्या-क्या किया। तो यहाँ पे उसकी गतिविधियाँ, उसकी जिम्मेदारी, वो सारा ट्रेल कोई कर रहा था और कौन क्या करेगा?
बाहर की ताकतें। कौन सी बाहर की ताकतें? जिहादी ताकतें। अब आप हमसे पूछोगे आप एक किस निर्णय पे कैसे पहुंचे कि ये जिहादी ताकतें थी? साहब मारने का तरीका देखो, ये वही तरीका है जिस जिससे कि सौरभ कालिया को मारा गया था, स्क्वाड्रन लीडर आहूजा को मारा गया था। ये उनकी मानसिकता है। चौदह सौ साल से पैटर्न वही है। तो अगर ये लॉ एंड ऑर्डर की समस्या होती, ये कम्युनल प्रॉब्लम होता, तो आखिर एक इंटेलिजेंस ऑपरेटिव जो कि सेंट्रल एजेंसीज के लिए काम कर रहा है, आखिर उसको इस तरीके से क्यों टारगेट किया जाता? मैं मान सकता हूं कि एक कम्युनल राइट के सिचुएशन में कोई भी एक इंट ऑपरेटिव भी उसका विक्टिम हो सकता है, लेकिन उसका टारगेटेड किलिंग, उसका टारगेटेड किलिंग से यह जाहिर होता है कि ये, ये एक इंटरनल वॉर है और ये वॉर वो एक प्रॉक्सी वॉर का हिस्सा है। मारने वाला कोई प्रॉक्सी ही था, मारने वाला जो था वो प्रॉक्सी था, वो पॉलिटिशियन है। और वो अगर पॉलिटिशियन वो अकेला नहीं है, इसका मतलब एक पूरा पॉलिटिकल नेटवर्क है। और उस पॉलिटिकल नेटवर्क को हमने देखा, हमने अपनी आंखों से देखा, अपने कानों से सुना। और इस बात की मैं दाद देता हूं कि उन्होंने कभी अपनी मनसा छुपाई नहीं। शाहीन बाग के स्टेज से उन्होंने जो उनकी मनसा थी उसको साफ जाहिर किया। उन्होंने कोई एम्बिग्विटी नहीं था। उन्होंने कहा मुझे जिन्ना वाली आजादी चाहिए।
हमारे पास हो ऑर्गेनाइज्ड तो हम हिंदुस्तान और नॉर्थ ईस्ट को परमानेंटली कट कर सकते हैं। पर परमानेंटली नहीं तो कम से कम एक आध महीने के लिए तो कट कर ही सकते हैं। मतलब इतना मवाद डालो पटरियों पर, रोड पे कि उनको हटाने में एक महीना लगे, है कि नहीं? जाए एयरफोर्स से। असम को काटना हमारी जिम्मेदारी है। असम और इंडिया कट के अलग हो जाए।
उन्होंने कहा कि हम चिकन नेक का हलाल करेंगे। उन्होंने कहा हमें भारत की बर्बादी चाहिए।
उन्होंने कहा कि हमारा Pakistan से रिश्ता क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह। उन्होंने कोई बात नहीं छुपाई, खुल के किया, सबके सामने किया। लेकिन अगर हम और आप अपने कानों में अगर ईयर प्लग लगा ले तो दोष किसका है? क्या कपिल मिश्रा और अनुराग ठाकुर ने उनको बोला था ये नारे लगाने के लिए? आप समझ सकते हो साहब कि जब ये नारे लग रहे थे, पूरी पुलिस एपरेटस वहां पर इनको सिक्योरिटी और प्रोटेक्शन दे रही थी। एक वर्दी वाला आदमी, मैं भी वर्दी पहन चुका हूं, एक वर्दी वाले आदमी के सामने तुम ऐसे नारे लगाओ, उसके दिल पे क्या गुजर जा, गुजरता होगा। और आप फिर पुलिस को गाली देते हो, आप फिर पुलिस को गाली देते हो।
कहते हैं उसका नार्को टेस्ट होना चाहिए पुलिस का।
आप बताओ कि आप वर्दी, वर्दी पहनना इतना आसान नहीं, मैं आपको बता दूं। ये जितने वहां बैठे हुए हैं ना, शायद पता नहीं ये कभी वर्दी पहनने लायक हैं या नहीं। वो वर्दी में आपके सामने आपकी माता को गाली दिया जाए, आपकी भारत माता को, और वो आदमी फिर भी रिस्ट्रेंट से काम करे। और आप क्या चाहते हो? आप कैसी पुलिस चाहते हो? आपने एक शख्स ने पिस्तौल एक वर्दी वाले के ऊपर लगा दी, वो बड़ा फेमस, वो शाहरुख, बहुत वाइडली सर्कुलेटेड फोटोग्राफ था।
शाहरुख।
आप देखिए, वो आदमी बिल्कुल उसने परवाह नहीं की। अब इतना पेशेंस, इतना रिस्ट्रेंट एक पुलिस दिखा रही है और आप पुलिस को गाली दे रहे हो। आपको तो उनके, उनके चरित्र से कुछ सीखना चाहिए। तो मैं कह रहा हूं कि ये जो आईबी ऑपरेटिव को जो मारा गया है, आखिर इसको क्यों 400 बार, अ, चाकू से, अ, मारा गया इतने वहशी तरीके से? ये इसलिए कि पूरे हिंदुस्तान में ये जितने हमारे इंट ऑपरेटिव्स हैं, डिप्लॉयड हैं, वो दहशत में आ जाए। और आप कह रहे हैं ये कम्युनल प्रॉब्लम है, लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम है। आप अगर इंटेलिजेंस पूरे नेटवर्क, आप अगर पूरे इंटेलिजेंस नेटवर्क और एपरेटस को ठप करना चाहते हो तो ये तो लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम नहीं।
अगर इसमें इतने सारे लोग, कोई Sharjeel Imam, कोई मणिशंकर अय्यर, कोई आर्टिस्ट, कोई ये, वो स्टेज पे आ रहा हो, ये लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम है कि ये कहीं से ये प्रायोजित है, कहीं से संचालित है। तो प्रधानमंत्री ने बिल्कुल सही कहा कि ये प्रायोजित है। और अगर किसी शक की गुंजाइश है तो अंकित शर्मा की जो बर्बरतापूर्ण जो उनकी हत्या की गई, वो सारे शक को दूर कर देता है। अगर आप इंटेलिजेंस के अपरेटस को पैरालाइज करना चाहते हैं तो, तो ये तो फिर एक इंटरनल वॉर है। बिल्कुल आपका जो रीडिंग है वो बिल्कुल सही, वो बिल्कुल सही है। लेकिन इंटेलिजेंस ऑपरेटिव का मैंने जैसा कहा कि आप भी नहीं जानते हैं कि आपके इलाके में इंटेलिजेंस ऑपरेटिव कौन है। जब आप नहीं जानते हैं तो फिर उससे दुश्मनी कैसी? तो एक आम आदमी को मैं इसमें दोषी नहीं मानता हूं। ये प्योरली, ये प्योरली ये ऑर्डर्स बॉर्डर्स के उस पार से आए हैं। उसको कार्यान्वित करने वाला ये पॉलिटिशियन वहां से, वहां से हुक्म ले रहा था और तभी उसको इस तरह से कहते हैं कि उस पॉलिटिशियन के घर के अंदर उसको अंकित शर्मा को लाया गया और 6-7 आदमियों ने उसको 400 बार मारा। और आप इसको लॉ एंड ऑर्डर बोलते हैं? ये एंटी CAA, आप कहते हैं कि इनको मालूम नहीं है कि ये, अ, CAA है क्या? इनको सभी, सभी कुछ मालूम है साहब। कोई ऐसी चीज नहीं है जो मौलवी इनको नहीं बताते वो खुतबे में। फिलीपींस से लेकर मलेशिया तक, मलेशिया से लेकर बांग्लादेश, बांग्लादेश से लेकर Pakistan, Pakistan से लेकर ईरान, ईरान से लेकर इराक, इराक से लेकर सऊदी अरेबिया, सऊदी अरेबिया से लेकर लीबिया, इनको सब कुछ मालूम है। आपने पूरे शाहीन बाग से आपने चीन के खिलाफ कोई नारे लगाए, लगाते देखे? आपने किसी भी जिहादी को तो हेट हिंदू जो उनकी साइकोलॉजी है या उनका जो डिस्पोजिशन है वो उम्मा के प्रेम पे कहीं भारी पड़ जाता है।
उनको हिंद, उनको हिंदुस्तान से नहीं, हिंदू से नफरत है, इसीलिए। और चीन को वो समझते हैं कि ये चीन एक ऐसा टूल है जिसको Pakistan इस्तेमाल कर सकता है हिंदुओं को बर्बाद करने के लिए, और इसीलिए यही यही शाहीन बाग की मानसिकता है। तो वो अपने एजेंडे एजेंडा में बहुत क्लियर है। दूसरी बात कि they are not apologetic. जो नारे उन्होंने लगाए उसके बारे में कोई अपोलोजेटिक नहीं था, चाहे वो टुकड़े के, बर्बादी के, रिश्ते के, Pakistan से कैसे रिश्ते थे, कौन जिंदाबाद कौन मुर्दाबाद, जो हिटलर की चाल चलेगा वो हिटलर की मौत मरेगा। अब पता नहीं हमारे हिंदुस्तान के संदर्भ में मैं नहीं मानता कि हिटलर बहुत बड़ा गाली है, गाली हो सकता है, लेकिन उससे कहीं बड़ा गाली मोहम्मद बिन कासिम, गजनी, गोरी, खिलजी, लोदी, बाबर, नादिर शाह, अहमद शाह अब्दाली, ये मैंने आपको कुछ, बख्तियार खिलजी। क्यों गाली, क्यों ये हिटलर से बड़ी गाली आप इसको मानते हैं? वो इसलिए कि ये गंगा जमुना तहजीब के फ्रॉड फैलाने वालों को ये मालूम होना चाहिए कि इन लोगों ने मोहम्मद बिन कासिम से लेके और अहमद शाह अब्दाली तक इन्होंने केवल दो चीज हिंदुस्तान से लूटा और सभी जगह से दो ही चीज लूटी, औरत और दौलत। इनको सिर्फ दो ही चीज के लिए हवस थी, औरत या दौलत। और इसीलिए यह हिटलर से, ये मैं इसको बड़ी गाली मानता हूं। और इनको बच्चों को सिखाना चाहिए कि ये लोग कौन थे जो ये नारे लगा रहे थे और किसके बारे में ये नारे लगा रहे थे, कि उनकी, जिनको अपना ये एंसेस्टर्स मानते हैं, उन लोगों की क्या औरत और औरत और दौलत के लिए हवस थी, उन्होंने बताया नहीं होगा। और साहब ये इसमें कौन सी बात है अगर Pakistan के फेवर में नारे लगाए जा रहे हैं, कौन सी बड़ी बात है? ये जो यहाँ जितनी महिलाएं और ये बच्चे, जो महिलाएं बैठी हुई थी और बाकी लोग जो वहाँ पर स्टेज पे आ रहे थे, पता नहीं कहाँ कहाँ से हैं, एक नया एक एक इनका वो प्रोटोगनिस्ट पैदा हुआ है Sharjeel Imam, पता नहीं कहाँ कहाँ से, डेनमार्क वगैरह से घूम के वो आया है। इनको इनको सब मालूम है। Pakistan से इनका रिश्ता आखिर क्यों नहीं रहेगा साहब। इनके फोर बेयर्स सैतालीस, कोई बहुत दूर पीछे की बात नहीं कर रहा हूं, इनके जो फोर बेयर्स थे, जब 1946 में इलेक्शंस हुआ था तो इनके फोर बेयर्स ने 86% of them voted for Muslim League, और 46 का जो इलेक्शंस था वो कोई बिजली, ये फ्री, ये केजरीवाल वाली बिज, फ्री बिजली और ये क्या कहते हैं सड़क और ये फ्री बस राइड के ऊपर में नहीं था, वो हिंदू मुसलमान के क्वेश्चन था। 86% वोटेड फॉर Pakistan. तो इनको ये बात सही मालूम है कि CAA जो है वो आने के लिए है, जाने के लिए नहीं है। और पार्टीशन में भी यही हुआ, लोग आए, ये तो नहीं गए उधर, वोट दिया Pakistan के लिए, क्योंकि लेकिन Pakistan ने इनको कह दिया कि तुम्हारे लिए जगह नहीं है यहाँ, ये जा नहीं सके। तो क्या इनकी किस किस साल इनकी मानसिकता बदल गई साहब, कोई मेरे को ये बता दे, ये वोट देने के बाद किस साल इनकी मानसिकता बन बदल गई? तो आप तो किसी किसी प्रांत में 46 का, जब बॉम्बे 38 आउट ऑफ 30, पूरी पूरी लिस्ट है मेरे पास अगर आप देखें, मद्रास,
साउथ सर साउथ में जो बोलते हैं साउथ में तो क्लीन स्वीप किया था।
बिल्कुल बिल्कुल सर। और मैं आपको ये बता दूं कि अगर आपको किसी इस पे शक होना तो एक ये अंबेडकर साहब वाली किताब है, ये छोटी सी किताब है, ये आप ज़रूर पढ़ लेना। उनके मन में कोई एम्बिग्विटी नहीं था। ये एक वारिस पठान ने एक नारा लगाया, और इसके पहले मैं ये बता दूं कि जो शाहीन बाग है वो एक एपिसेंटर बनाया गया, वो एपिसेंटर क्रिएट करा। उस उस एपिसेंटर को बनाने में इसमें एक खास पॉलिटिकल पार्टी का हाथ था। आपको मालूम है जिसका नेता बार बार वहाँ था, उसने पूरा स्टेज सेट किया। उस स्टेज में फिर माओवादी ले आए, जिहादी ले आया, खालिस्तानी ले आया उसने।
और सुप्रीम कोर्ट को ये मालूम था ये एपी सेंटर है। अगर सुप्रीम कोर्ट ने केवल यहीं के शाहीन बाग में अगर इंटरल्यूकेटर भेजे, नहीं तो कई शाहीन बाग हैं हिंदुस्तान में भी इन्होंने बने हुए हैं, वहाँ कहीं इंटरल्यूकेटर नहीं गए, केवल यहाँ इंटरल्यूकेटर्स भेजा गया है। इसका मतलब कि उन्होंने एक्नॉलेज किया कि ये एपी सेंटर है। तो मैं जो कह रहा था कि इनके कोई, अगर आप सोचते हैं कि इनमें एपी सेंटर में जो बैठे हुए लोग हैं इनमें कोई अपॉलोजी या अपोलॉजेटिक अगर कोई ये होगा जो नारे लगा रहे थे, वो नहीं है। आप उनके अपोलॉजिस्ट बन गए हैं और आपने पूरी आर्किटेक्चर एक तैयार की हुई है और बड़े दिन से ये आर्किटेक्चर है और इस आर्किटेक्चर के बिल्डिंग ब्लॉक्स, उसमें academician, activist, NGOs, judiciary, lawyers, तमाम इस तरह के लोग हैं वहां पे। आप उस पूरे आर्किटेक्चर को आप बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। वही यही आर्किटेक्चर जो था, और और मीडिया, मैं मीडिया सबसे इंपॉर्टेंट मीडिया, आपको मीडिया का रोल आपने दे, देखा ना, जो पहली बार जो वो फोटोग्राफ्स आए, विजुअल्स आए, वो जो यहाँ पे पिस्टल रखा हुआ है, तो किसका नाम आया पहले?
हिंदू लोग।
हम्म।
शाहरुख को जो है सुशील
और वो कौन है? वो मेगाससी अवार्ड वाला, वो मैं नाम नहीं लूंगा, वो मेगाससी अवार्ड वाला है, वो सबसे वो सबसे पहले झूठ वही बोलता है, ठीक है।
हम्म, रवि।
फिर जब आया तो आपका जो पूरा इकोसिस्टम जो इन्होंने बना रखा है, तो ये अपोलॉजिस्ट हमने तैयार किए हुए हैं। ये तमाम इंडस्ट्री अब बड़ी फ्लरिशिंग इंडस्ट्री थी प्री 370 J&K में, उसमें पाकिस्तान हाई कमीशन भी था, कई लोग, आपने कुछ लोगों का नाम लिया, किसी ने यूके में घर बनाया हुआ है, यही लोग इंटरल्यूकेटर बन के जाते थे, छठे हुए बदमाश, बड़ा पैसा कमाया साहब, अभी कुछ उसमें से जेल में। अब वो इंडस्ट्री जब डिसमेंटल हुई या डिसरप्ट हो गई तो उन्होंने अपना डेरा यहाँ आके शाहीन बाग में ये कर लिया।
उस समय भी ये इंडस्ट्री Pakistan हाई कमीशन से संचालित होती थी और आज भी शाहीन बाग वहीं से संचालित हो रही है। जो ऑपरेशनल हेडक्वार्टर्स है वो पीएफआई ने सेटअप किया है, उसको सेटअप करवाया गया है और वहीं से ये पूरा जो मूवमेंट है उसको ये कैलिब्रेट कर रहे हैं। अब इनकी योजना क्या थी और इनको क्यों बिठाया गया? इनको इसलिए बैठाया गया कि जैसा कि मैंने पहले कहा कि इसका CAA से, हाँ इसके पहले मैं बोल रहा था इसके बारे में कि इन सबको मालूम है कि ये जाने का नहीं है, आने के लिए का है। जो मक-, CAA का मकसद जो है 47 में भी यही था जो मैंने, मैंने कहा। अब बताइए साहब, 47 में, सॉरी, पार्ट, जब पार्टीशन के समय मनमोहन सिंह और आई के गुजराल भी आए यहाँ पे, और लोग आए, उनका सब कुछ छिन गया, बहुत कुछ गंवा के आए, लेकिन अपनी पहचान, वो अपनी पहचान बनाए रखे। और जब इस भारत की धरती पर आए, ये उन्हीं की धरती थी, ये अभी के जो हिंदुस्तान की इस धरती पे आए, तो यहाँ पर लोगों ने उनको इतना सहयोग दिया कि वो एक 10 से 15 साल में वो उन ऊंचाइयों पे आ गए जो कि इनको Pakistan में कभी हासिल नहीं हो सकता था। अब कोई कहे कि नहीं भाई मैं तो बहुत मेहनती था, इसलिए अपनी मेहनत के बल पे मैं यहां तक पहुंच गया, तो थोड़ा ये सोच ले कि ये बताइए मनमोहन सिंह और आई के गुजराल का पॉलिटिकल बेस क्या था? कोई था उनका इलेक्टोरल बेस? ऐसे लोग जब वहां से आए तो इस पावन धरती ने उनको प्रधानमंत्री तक प्रोपेल कर दिया, उनकी पहचान और बढ़ा दी। लेकिन जो लोग मनमोहन सिंह और आई के गुजराल की तरह यहां नहीं आए और वहां रह गए, उनकी दशा तो छोड़िए, उनकी पहचान पे ही चोट मारा गया, मजहब से धर्म पे हमला किया गया। तो जब उनका धर्म भी बर्बाद होने लगा, पहचान भी बर्बाद, कुछ थोड़े से बच गए, तो वो जाए तो जाए कहां?
क्या उनका मनमोहन सिंह और आई के गुजराल की तरह उनका अधिकार नहीं है? क्या ये उनका घर नहीं है? तो देखिए, ये, ये जो इंटरनल वॉर जो कि शाहीन बाग से जो शुरू हुई, तो मैं कहा कि ये एपी सेंटर था। एपी सेंटर से ये सबको मालूम है। इसी एपी सेंटर के बाद से जगह जगह पे यही आपको देखने को मिला। ऐसे ही एलाइड सेंटर्स बनाए गए पूरे देश में। बंगलुरु में एक सेंटर बना। अब वहाँ के प्लेटफॉर्म से, जिसमें ओवैसी साहब भी बैठे हुए थे, किसी ने ये बोला कि पंद्रह करोड़ सौ करोड़ पे भारी पड़ेंगे। अब इस किताब में अंबेडकर साहब ने लिखा है, ये कोई नई बात नहीं है साहब। मैं इसलिए कह रहा हूं कि लोग इस बात को समझें कि मानसिकता नहीं बदलती। इस किताब में अंबेडकर साहब ने लिखा है कि इस्लाम का ये टेनेट है कि दुनिया दो हिस्सों में बांटी हुई है, दारुल हर्ब और दारुल इस्लाम। दारुल हर्ब का मतलब abode of non Muslims, Darul Islam का मतलब है एबोर्ड ऑफ मुस्लिम्स,
यानी इधर हिंदू है, मुस्लिम है, इधर जो नॉन
नॉन मुस्लिम। और अगर शासक मुस्लिम नहीं है तो वो दारुल हर्ब है। ये इन्होंने कहा है, ये मानसिकता आप नहीं बदल सकते हैं, ये टेनेट है इस्लाम का, उन्होंने कहा। अब इस व्यक्ति ने जिसने कहा पंद्रह करोड़ सौ करोड़ पे भारी पड़ेंगे, तो मैं कह रहा था कि ये कोई मानसिकता नई नहीं है। इस किताब में उन्होंने एक उदाहरण दिया है अंबेडकर साहब ने, बड़े क्लियर थे साहब वो अपने ये, ये जितने ये जय भीम और जय मीम वाले हैं ना, थोड़ा इनको, इनको पढ़ लें। वो, वो कहते हैं कि उन्नीस सौ छब्बीस की बात है, एक, एक बड़ा कंट्रोवर्सी उठा। कुछ लोग उस जिसमें पंडित मोहन मदन मोहन मालवीय भी शामिल थे, उन्होंने ये बात कही कि जो तीसरी जो युद्ध थी पानीपत की, वो हम लोगों ने जीत लिया था, अहमद शाह अब्दाली को हरा दिया था। वो इस तरह से कि वो इतना मॉल्ड हुआ था, उसने इतनी चोट खाई थी कि उसके बाद मालवीय साहब ने कहा कि किसी मुसलमान को हिम्मत नहीं हुई हुई हिंदुस्तान को इन्वेड करने की। तो एक मौली थे, मौलवी थे, मौलाना अकबर खान, अकबर शाह खान, ऐसे ही करके नाम था उनका। तो उन्होंने मालवीय जी को क्या लिखा, सुने, मानसिकता देखिए ये, और ये पठान, वारिस पठान और अकबर शाह खान को कंपेयर कीजिए आप। वो कहता है मालवीय साहब एक ऐसा करते हैं कि सात करोड़ मुसलमान हैं हिंदुस्तान में और बाईस करोड़ हिंदू हैं, तो हम ऐसा करते हैं कि सात सौ मुसलमान हम लाते हैं पानीपत में, उसी युद्ध के मैदान में, और आप बाईस सौ हिंदू ले आइए और एक युद्ध करके आप देख लीजिए। तो ये, ये इस किताब में लिखी हुई है। ये मानसिकता ये बद, बदली नहीं है साहब। तो ये शाहीन बाग से जो जो आग फैलाई जा रही थी एपी सेंटर से, वो जगह जगह लग रही थी। और फिर एक उन्होंने माओवादी एक एक महिला को भी ले आए, जिस जो कि वहां से उस स्टेज पे उन्होंने उसने Pakistan जिंदाबाद के नारे लगाए बेंगलुरु से। अब बताइए साहब, ये पूरी दुनिया में ये इस तरह के, सॉरी पूरे हिंदुस्तान में नारे लगाए जा रहे हैं, और आप कह रहे हैं कि वो अखिल मिश्रा और उसने क्या बोला, traitors should be shot dead. हम लोग कई बार तो अगर कोई ये बोलता है कि देशद्रोहियों को गोली मारो, तो इसका मतलब ये थोड़ी होता है कि उसको देखते गोली मार दो। लेकिन ये एक एक पॉजिटिव सेंटिमेंट है। तो उस हिसाब से नारे किसने लगाए थे कि भारत तेरे टुकड़े होंगे, तुम भारत माता के टुकड़े करोगे और हम तुमको गोली भी नहीं मारेंगे, और फिर कह रहे हो कि हम लोग भड़का रहे हैं। It is the most positive sentiment. और जो लोगों को इतराज है वो अपना दिमाग का जांच करवा लें, उनकी परिवरिश में कमी है। आप बार बार कहो कि हम सर चिकन नेक का हलाल करेंगे, भारत के टुकड़े करके Pakistan और चाइना को पार्सल कर देंगे, ये नारे लगाए गए, और हम हम गोली मारो का भी सेंटिमेंट नहीं लेके चल सकते हैं। लानत है, लानत है।
तो मैं कह रहा था कि ये देखिए, ये जो ये ये सब शाहीन बाग किया क्यों गया? 370 हट गया था। 370 से सबसे ज्यादा नुकसान Pakistan का, मैं, मैंने कहा कि Pakistan का एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस हो गया था, अभी भी है, क्योंकि वहां लोग बोल रहे हैं कि तुम अगर वहां के मुसलमान को अगर नहीं ये कर सके तो सिंधी बोल रहे तुम हमारा खाक देखभाल करोगे, बलोची कह रहे तुम हमारा खाक, और जो ये पश्तून मूवमेंट वहां पे चल रहा है, आपको मालूम है बहुत जोर शोर से वहां जो पश्तून वाला जो वो लीडर जो है मंजूर, मंजूर पश्तीन, तो ये लोग पूछ रहे हैं, तो Pakistan के लिए एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस।
मंजूर।
जो यहां प्रॉक्सीज हैं जिनका दिल Pakistan के लिए धड़कता है वो भी दुखी है। चाइना दुखी है क्योंकि उसका impact China Pakistan economic corridor जो हमारा बाउंड्री है, जो अभी अनरिजॉल्व बाउंड्री है, उस पर भी उसका असर डालता है। तो इन लोगों को इस बात की एक, एक उनमें एक होप था, एक, अ, उनको एक, एक आशा की किरण थी कि शायद ट्रंप जो है वो कोई एक पोजीशन ले ले तो ये पूरी उल्टी, मतलब ये जो कुछ भी हुआ है CAA 370, इसको उल्टा, इसकी धारा बहाई, मतलब बहाई जा सकती है। वो हुआ नहीं, वो हुआ नहीं। तो इसलिए इनका इरादा था कि किसी तरीके से ट्रंप के विजिट को पहले ही सबोटाज कर दिया जाए, ये प्लान ए। इसलिए इन्होंने औरतों को और बच्चों को स्पीयर हेड बनाया और योजना ये थी कि Pakistan ये कि कंपेल करें इन, इंडियन डिस्पेंसेशन को या यहां की सरकार को कि वो एक कार्रवाई करे औरतों और बच्चों पे, और ये, ये जिहादी अगर इनकी थे, ये खुद भी कुछ लोगों, बच्चों और औरतों को मारने के लिए तैयार थे। ये एक बहुत बड़ा इशू हो जाए, बहुत बड़ा इशू हो जाएगा ह्यूमन राइट्स का, तो उसका विजिट कैंसिल हो जाएगा। विजिट कैंसिल हो जाएगा तो बाकी जो यूरोपियन कंट्रीज हैं वो भी इसमें आ जाएंगे, वो कूद पड़ेंगे। ये उनकी सोच थी, ये उनकी योजना थी और इसीलिए एपी सेंटर में बार-बार लोग भेजे जा रहे थे ताकि ये पूरे हिंदुस्तान, मतलब ये फैलता रहे और इसका लॉन्जिटिविटी हो।
भाई औरतें और ये करेंगे तो कोई भी, कोई भी सरकार थोड़ी समय लेती है ना, उसको वो कतराती है एक्शन लेने से। तो उसके लॉन्जिटिविटी के लिए इनको बिठाया गया। और इसमें और किसका ये था, मैंने आपको बताया 370 का, ये अफगानिस्तान और वेस्ट एशिया के बैकड्रॉप में भी हुआ है। आपको मालूम है कि अफगानिस्तान से फौजें हटाई जा रही हैं, अमेरिकी फौजें। उन्होंने अभी आ, तालिबान के साथ बातचीत इनकी होने वाली है दोहा में एक दो दिन में, 29 को।
उनतीस।
और तो वहाँ पर एक वैक्यूम, एक वैक्यूम बन रहा है। और आपको मालूम है कि जब भी कोई ऐसा स्ट्रैटेजिक वैक्यूम होता है तो कई फोर्सेस रशियन करती हैं, उससे Pakistan परेशान है कि इसमें भारत का क्यों रोल रहेगा, और भारत इनवाइटेड भी है इस टॉक्स में। दूसरा वेस्ट एशिया में, वेस्ट एशिया में वो कह रहे हैं कि भाई देखो, हम अब यहाँ से हम थिन आउट कर रहे हैं, हम एशिया पैसिफिक रीजन में हम, और ऑलरेडी उन्होंने अपने 60% वॉर वेजिंग एसेट्स जो है वहाँ पर ऑलरेडी डिप्लॉय कर दिए हैं। ये जो आपका जापान, कोरिया और ये, ये वाला जो रीजन है, ताइवान वाला रीजन में, तो ये कहते हैं कि भाई सुनो, हमको अब तुम्हारी, हमको तो तेल की ज़रूरत है नहीं गल्फ से, हम तो सेल्फ सफिशिएंट हो गए तेल में। अब जिन देशों को तेल चाहिए वो गल्फ की सुरक्षा करें। अब इससे Pakistan और चाइना दोनों बहुत परेशान हैं। फिर ये ग्वादार थ्रस्ट का क्या होगा, ये एक परेशानी है। दूसरी परेशानी आपको, आप तमाम चीज़ें छोड़ दीजिए जो हमने <coughs> हथियार और बाकी साजो सामान जो खरीदे हैं, अपाचे हेलीकॉप्टर्स और रोमियो हेलीकॉप्टर्स और इत्यादि। अगर आप मुझसे पूछें कि सबसे बड़ी आ, सबसे बड़ी आ, सबसे बड़ा बदलाव क्या हुआ है, तो वो है कि हम पिछले 2-3 साल में जो हमारा इंक्रीज़ है एनर्जी इंपोर्ट्स का, ऑयल इंपोर्ट्स का अमेरिका से, वो 500% इंक्रीज़ है। It has gone up to 7 billion dollars और अभी 10 बिलियन डॉलर होने वाला है। अब उसके लिए ये गल्फ कंट्रीज भी परेशान है।
उनको भी मार्केट चाहिए अमेरिकन्स को। तो इनको परेशान है कि अब क्या होगा, हमारा क्या होगा। मार्केट तो Pakistan है नहीं, मार्केट तो इंडिया है। तो अब ये मोदी साहब को सब वो सिविलियन अवार्ड, बड़े बड़े सिविलियन अवार्ड दे, तो ये सारा कुछ Pakistan और चाइना के अगेंस्ट जा रहा है। तो ये सारी ताकतों ने मिलके ये तय किया कि किसी तरह से ये जो विजिट है ट्रंप साहब का, उसको सबोटाज करो। और सबसे बड़ी बात है कि आपने ये भी पढ़ा होगा कि वो इंडिया को यही इंसिस्ट कर रहे हैं कि पूरा जो इंडो इंडो पैसिफिक रीजन है, it extends right up to Gulf. दूसरा, ये ये क्वाड वाला, यानी कि जापान, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया, ये क्वाड से चिंतित है चाइना। तो ये पहली बार एक ये स्टैंड अलोन विजिट है था ये इतने साल के इंडो यूएस रिलेशन में। अब स्टैंड अलोन विजिट का साहब बड़ा माने होता है, क्योंकि पहले आपको याद होगा कि जब भी कोई विजिट होता था अमेरिकन प्रेसिडेंट का, तो उसको Pakistan के साथ यहाँ आते थे, वहाँ जाते थे, या वहाँ पहले जाते थे यहाँ आते थे, यही होता था ना कि स्टैंड अलोन विजिट होगा था। तो जब ये शाहीन बाग का ये सवाल उठा, अब इतना मैं आपको ज़रूर बता देता हूँ कि इंटेलिजेंस को हर माइन्यूट चीज़ की खबर होती है। ऐसा हो ही नहीं सकता है कि हमारे इंटेलिजेंसीज को इनकी योजनाओं के बारे में मालूम ना हो। चलिए, अगर हमको नहीं मालूम, अमेरिकन इंटेलिजेंसीज को तो ज़रूर मालूम होगा। अगर आप ये सोचते हैं, जो हमारे गाली देने की आदत है कि इंडियन इंटेलिजेंसीज को नहीं मालूम, तो रोज़ हम टीवी पे वो गाली सुन सुनते हैं, तो अमेरिकन इंटेलिजेंसीज को तो कम से कम मालूम होगा। तो उन लोगों ने सारा जो इन्फॉर्मेशन है, हम लोग आपस में इंटेलिजेंस कोऑपरेशन भी शेयर किया होगा। इसके बावजूद ये विजिट हुआ। लेकिन यहाँ जो डिसीजन मेकर्स हैं उनके लिए एक बहुत मुश्किल काम था। कई बार ऐसे मकाम आते हैं कि ऑल्टरनेटिव्स जो हैं वो इतने आ, मुश्किल ऑल्टरनेटिव्स होते हैं कि मान लीजिए कि हम आ, पहले कार्रवाई कर लें, शाहीन बाग की बात कर रहे, तो विजिट पे इफेक्ट होगा। अगर पोस्टपोन करते हैं तो ये और फैलेगा।
और पोस्टपोन कर गए तो उनकी तो जीत हो गई। तो ये बड़े डिफिकल्ट डिसीजंस थे। तो ये जितने ये आप जो, जो माहौल बनाया गया, जो लोग वहाँ पर स्टेज पर गए, जब ये सब बाहर के द्वारा ये संचालित लोग थे, हैं, वो इसलिए कि किसी तरीके से ये ट्रंप का विजिट जो है, because इसके जो स्ट्रैटेजिक पोर्टेंट्स हैं और कॉन्सिक्वेंसेस है जो मैंने आपको बताया कि वो मैसिव है। और ट्रंप, पता नहीं आप लोग इसराइल को फॉलो कर रहे हैं कि नहीं, इसराइल में उन्होंने जो डिसीजंस लिए हैं, जेरूसलम को कैपिटल वाला, दूसरा इन्होंने एक पैलेस्टीनियंस को वो बोला कि भाई तुमको हम इधर दिलवाते हैं वो वे-, वेस्ट बैंक पर, और इधर एडिशनल ये बना देते हैं तुम्हारे लिए ये गाज़ा स्ट्रिप पे, और टनल बना देंगे, अगर ये प्रपोजल लेना है तो लो, नहीं तो कुछ भी नहीं देंगे, मिलेगा आपको, Deal of the century.
Deal of the century.
तो ये भी बा-, इस बात का भी डर है। तो ये सारी ताकतें ये ट्रंप के विजिट के पीछे पड़ गई थी कि इसको किसी तरीके सब से सबोटाज करो। और जो मैंने कहा कि ऐसा नहीं है कि उनको मालूम नहीं था ये कौन सी ताकतें और किसके द्वारा संचालित है। तभी ट्रंप ने आते के साथ पहले दिन जब उन्होंने उस स्टेडियम में हिंदुस्तान के लोगों, गुजरात के स्टेडियम में हिंदुस्तान के लोगों को जब संबोधित किया तो उन्होंने इस्लामिक टेररिज्म की बात की। अपने वक्तव्य में, बाद में प्रेस वक्तव्य में भी उन्होंने इस्लामिक टेररिज्म का बात किया। तो इस्लामिक टेररिज्म जो भारत के अंदर में जो इस्लामिक टेररिज्म है उसका भी उन्होंने उसी संदर्भ में एक तरह से जिक्र किया। भारत के अंदर तो इस्लामिक टेररिज्म का उन्होंने एग्जेम्प्ट नहीं किया। तो ये सारी ताकतें जो थी ये ट्रंप के विजिट को पहले आने से पहले उसको डीरेल करवाने की कोशिश की और प्लान बी के अनुसार जब वो नहीं हो सका तो इसको ये फैलाना शुरू कर दिया इन्होंने। और जो आप ये देख रहे हैं, ये आईबी के जो अंकित शर्मा साहब हैं, उसी योजना प्लान बी के तहत में उनकी जान गई है। लेकिन जो सबसे बड़ी चीज़ है, आप देखिए कि ये एक नेता पकड़ा गया, रंगे हाथों पकड़ा गया साहब, चाहे जो, जो मर्जी लोग बोले। दूसरा भी रंगे हाथों, वो क्यों नहीं अरेस्ट हुआ है अभी तक, जो कि ये शाहीन बाग से हर दिन क्या-क्या बोल रहा था, वो भी पकड़ा गया। तो अगर ये दो हैं तो बाकी भी पॉलिटिकल क्लास के लोग उस, उस नेटवर्क में हैं।
तो पहले टेररिज्म जो है इंडिविजुअल पॉलिटिशियन से एक्सटेंड करके अब पॉलिटिकल पार्टीज तक पहुंच गई है। और मैंने आपको कहा था, हालात यहाँ तक है कि एक पॉलिटिकल पार्टी 1400 करोड़ रुपया, वो भी ड्रग मनी, उसको मिला था पंजाब के इलेक्शंस को लड़ने के लिए। एक पूरी टीम आई थी, मैंने कहा आपको, जिहादियों की कनाडा से। ये वही आदमी है जिसने बाटला हाउस एनकाउंटर को फर्जी ठहराया था, जिसने सर्जिकल स्ट्राइक को फर्जिकल स्ट्राइक कहा था, और उसके बाद ये Pakistan का लवर बॉय बन गया था। और वो आदमी आज आर्मी डिप्लॉयमेंट की बात कर रहा है। तो साहब ये, ये पूरा की पूरा एक इंटरनल वॉर है। और मैं आपको बता दूं कि चाणक्य ने कहा था कि लड़ाई युद्ध चार तरीके के होते हैं। एक प्योरली एक्सटर्नल, दूसरा प्योरली इंटरनल, तीसरा external aided and abetted by the internal, और चौथा internal war aided and abetted by the external. इसको हिंदी में मैं फिर से समझा दूं। एक प्योरली एक्सटर्नल, दूसरा प्योरली इंटरनल, तीसरा इंटरनल और अंदर एक्सटर्नल और अंदर के दुश्मनों का उसमें सहयोग, और एक अंदर का युद्ध बाहर के दुश्मनों का सहयोग। तो हम ये चौथी ये लड़ाई ये चौथा कैटेगरी का हम ये इंटरनल वॉर लड़ रहे हैं। तो इसके वो गंगा जमुना तहजीब और क्या क्या उसको इस नज़र लॉ एंड ऑर्डर उस नज़रिए से और CAA के नज़रिए से मत देखिए इसको। और अंकित शर्मा साहब की मौत ने आपके मन में अगर कोई शक की गुंजाइश है तो उनके मौत से हमको एक सीख लेनी चाहिए कि लॉ एंड ऑर्डर और इंटरनल सिक्योरिटी और इंटरनल वॉर में क्या फ़र्क होता है और क्यों उनको 400 बार चाकू मारा गया। ये, ये फ़र्क सभी को ये मालूम होना चाहिए सारा।